सो गाइस फाइनली ये है 2021 का लास्ट डे एंड आप सबने बहुत सारे अवार्ड्स देख लिए होंगे जब बड़ी डिस्प्ले वाला एक फोन होगा गेमिंग वाला फोन होगा कैमरा वाला फोन होगा, ये वाला फोन वो वाला फोन। बट क्या किसी ने बताया कि ये वाले फोन लेने नहीं है आपको? हाँ कुछ लोगों ने बताया होगा। बट आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन से WORST PHONES रहे 2021 के और आपको 2022 में बिल्कुल भी इसमें परचेस नहीं करनी है। वैसे मैं आपको टाइम टू टाइम बताता रहता हूं कि कौन से फोन्स आपको परचेस करने हैं, कौन से नहीं करने हैं। उसके लिए तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। बट आज मैं ओवरऑल 2021 में मतलब कि जो बिल्कुल वर्स्ट, बिल्कुल एकदम हम फेल्स कह सकते हैं, आज मैं वो वाली चीजें बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग होने वाली है, उसके लिए आप थोड़ा सा लाइक कर सकते हैं एंड लेट्स स्टार्ट। अब देखो ये वीडियो किसी पर्टिकुलरली ब्रांड के ऊपर नहीं है, बट यहाँ पर कुछ ब्रांड्स के नाम आएंगे तो दिल पर मत लेना, क्योंकि सेम ही ब्रांड्स जब यहाँ पे कुछ यहाँ पे फेल्स निकालते हैं तो उनके कुछ सक्सेसफुल फोन्स भी होते हैं। सो स्टार्टिंग करता हूं मैं उस ब्रांड के साथ जो कि यार दिलों में बसता था, आजकल वो कहीं भी बसता नहीं है। ये है ब्रांड जो पीपल को कनेक्ट करता था। हाँ आपको याद आ गया होगा, वो हाथ मिलते थे, कनेक्टिंग पीपल। जी हाँ, नोकिया। इस साल हमने हर फोन को नोकिया के नो कर दिया, क्योंकि यार इस साल जितने भी नोकिया के फोन्स आए ना वो बहुत कमाल के थे, इतने ज्यादा कमाल के थे कि हमको सबको ही निग्लेक्ट करना पड़ा। मतलब यार नोकिया क्या कर रहा है मुझे नहीं पता। एक टाइम पे नोकिया बहुत ज्यादा फेमस होता था कि नोकिया के फोन्स अगर हम ले रहे हैं तो भरोसा कर सकते हैं, ये ना ही तो टूटने वाले हैं और ना ही खराब होने वाले हैं। पर आज के टाइम पे ना ही हमें स्पेक्स देखने को मिल रहे हैं, और जो नोकिया बहुत बड़े बड़े प्रोमिसेस करता था ना कि हम आपको अपडेट्स देंगे, आपको ये देंगे, आपको वो देंगे, हमारे कैमरास बहुत अच्छे हैं, आज के टाइम पे ऐसा कुछ नहीं है। ना ही तो अपडेट्स मिल रहे हैं, ना ही हमें अच्छे स्पेक्स मिल रहे हैं। सो नोकिया आउटडेटेड हो चुका है। और इवन की जो एंड्रॉइड फोन हमें आज के टाइम पे जो टेक्नोलॉजी दे रहे होते हैं ना, नोकिया को चार पांच साल पुरानी टेक्नोलॉजी लेकर आता है। एंड उन्हें लगता है कि हमारा नाम इतना बड़ा है कि लोग हमें अभी भी पसंद करते हैं तो वो कुछ भी ले लेंगे, बट ऐसा नहीं है यार। अभी जनता बहुत समझदार हो चुकी है, उन्हें पता है उनके लिए कौन सा फोन बढ़िया होगा कौन सा नहीं होगा। सो नोकिया आप कनेक्ट करते रहे, हम ऑलरेडी कर चुके हैं पर दूसरे ब्रांड्स के साथ।
गजब बेइज्जती है।
तो हाँ, ये जो ब्रांड है ना नोकिया, अगर ये कुछ बढ़िया फोन्स लेकर आए, जैसे कि मोटोरोला ने बहुत अच्छी वापसी की है, मोटोरोला कुछ बहुत ही तगड़े तगड़े फोन्स यहाँ पे निकाल रहा है, बट वैसे ही कुछ अगर नोकिया स्टार्ट कर देना तो मैं डेफिनेटली अप्रिशिएट करूंगा यार, और मैं आपको बोलूंगा नोकिया के फोन्स खरीदते हैं। बट आज के टाइम में नोकिया ऐसा कुछ नहीं कर रहा यार। मतलब क्रिसमस निकल गया है, मैंने सोचा क्रिसमस पे एक्चुअली ये सांता क्लॉस बनकर आ जाए क्या पता, बट नहीं, यहाँ पे मुझे ही बनना पड़ रहा है। चलिए नोकिया को थोड़ा सा साइड पे लगाते हैं। अभी बात करते हैं हम वन प्लस के बारे में। वन प्लस ने इस साल काफी अच्छे अच्छे फोन्स दिए, चाहे वो हम बात करें नाइन सीरीज की, चाहे हम यहाँ पे बात करें नॉर्ड नॉर्ड सीरीज की बात करें क्या, तो यहाँ पे नॉर्ड सीरीज में हमने दो फोन्स देखे, एक आया नॉर्ड सी ई फाइव जी और एक आया नॉर्ड टू। देखो यार, इसमें से एक ऐसा फोन है जो कि एकदम से फेलियर था और एक ऐसा फोन है जो कि फेल तो हो गया बट सेल्स काफी बटोर ली। Starting with the OnePlus Nord C E five G, ये वन प्लस का आज तक का चीपेस्ट फोन था और शायद यहाँ पे ये चीपेस्ट फोन चीपेस्ट ही बनकर रह गया क्योंकि बहुत ज्यादा चीप था। मतलब सिर्फ प्राइस में चीप नहीं था, इसमें क्वालिटी भी बहुत चीप थी, इसमें जो हमें चीजें मिल रही थी वो भी बहुत चीप थी और ओवरऑल यहाँ पे बहुत चीप वाली फीलिंग आ गई थी। तो हाँ भाई, पर्सनली मैंने भी यूज किया था और जब मैंने इस फोन को यूज किया मैंने सोचा यार ये क्या है, अभी वन प्लस को हम जानते हैं एकदम से स्मूदर यूआई के लिए, एकदम से बढ़िया स्पेक्स के लिए।
ये तो टट्टी है।
अब देखो सी फाइव जी कुछ अलग नहीं था, इसके अंदर भी कुछ अच्छे स्पेक्स थी, इसके अंदर भी कुछ बढ़िया चीजें थी, बट यहाँ पर जब हम फोन को एक्सपीरियंस कर रहे थे ना भाई साहब, वो एक्सपीरियंस मिल नहीं रहा था जो कि हमें ऑक्सीजन ओएस में मिलता है। ये फोन बहुत ज्यादा बगी था, ऐसा लगा वन प्लस ने यहाँ पे पैसे कम कर दिया तो एक्सपीरियंस भी कम कर दिया। वन प्लस खुद ही कह रहा है भैया आप ये वाले फोन मत लो, आप महंगे वाले फोन लेकर आओ, ये सी ना चीप एडिशन है। तो काफी बड़ा फेलियर था यार ये, मतलब फोन बिल्कुल भी चलाने में मजा नहीं आ रहा था, बहुत सारे कॉम्प्रोमाइजेस थे, बहुत सारी अजीब अजीब चीजें थी। So oneplus nord C E five G जो है ना वो सिर्फ एक्सपीरियंस बैड नहीं था, उसकी सेल्स भी नहीं हुई है, ऑब्वियसली हमने मना कर दिया। देन यहाँ पे आता है नॉर्ड 2। अब नॉर्ड 2 एक ऐसा फोन है जो कि वन प्लस की तरफ से काफी ज्यादा सेल हुआ है, बहुत सारे लोगों ने पसंद भी किया है एंड पर्सनली मैं कहूंगा one of the best phone रहा थर्टी थाउजेंड रुपीज में अगर हम सिर्फ स्पेक्स को देखें। बट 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 भाई साल पूरे साल में ना आफ्टर लॉन्च यहाँ पे थोड़ी थोड़ी देर में यहाँ पे न्यूज आती रही है कि oneplus nord 2 फट गया, उसके बाद oneplus nord 2 फिर फट गया, उसके बाद oneplus nord 2 फिर फट गया, मतलब इनकी फटी रही है। सो oneplus nord 2 की इतने ज्यादा ब्लास्ट केसेस हो गए थे कि लोगों को अभी थोड़ा सा यहाँ पे ट्रस्ट इश्यूज हो गए थे। तो यहाँ पे लोग थोड़ा सा पीछे हट रहे थे, यार नॉर्ड 2 ले ना ले, कईयों ने तब भी ले लिया, कईयों ने विश्वास जताया कि वन प्लस है यार ऐसे कैसे हो सकता है। बट आज तक आपको पता है वन प्लस की तरफ से कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है जिसके ऊपर हम एकदम से भरोसा कर सकते हैं हाँ ये बिल्कुल सही बात बोल रहे हैं। तो इस वजह से नॉर्ड 2 मैं भी रिकमेंड नहीं कर पाया कभी भी। और बहुत से लोग ऐसे थे जो कि कहते नहीं यार इसको छोड़ देते हैं, जान पे नहीं लेनी है भैया, जान बहुत इंपॉर्टेंट है, एक फोन के ऊपर इतना ज्यादा नहीं मरना है। तो लोगों ने शिफ्ट किया iQOO 7, Realme GT Neo 2 और भी काफी सारे फोन्स, इवन की सेल्स आई, सेल्स के अंदर हमें और सारे फोन्स मिले, आईफोन 12 मिनी 12, आ, यहाँ पे हमारे पास सैमसंग एस ट्वेंटी एफ ई एडिशन था, और भी काफी सारे फोन्स जो कि बड़ी बड़ी सेल्स में आए, पिक्सल, ये बहुत ज्यादा बिके, but oneplus nord 2 की बिक्री थोड़ी कम हो गई। बट यार इतनी देर में काफी सारी सेल कर चुके थे, तो यहाँ पे वन प्लस के लिए एक बहुत बड़ा फेलियर नहीं था, बट यहाँ पे डेफिनेटली ये इसलिए फेलियर था क्योंकि इसने बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म लिया है, क्योंकि थोड़ी थोड़ी देर बाद ब्लास्ट हो रहा था यार। और यार स्मार्टफोन ब्लास्ट एक ऐसी चीज है जिससे हर कोई डरता है यार, मतलब फोन यूज कर रहे हो अचानक से ब्लास्ट हो गया, भाई साहब पैसे लगे थे और चोट भी लग रही है, ये बहुत दिक्कत की बात होती है। जियो फोन नेक्स्ट, अभी जियो फोन नेक्स्ट यहाँ पे रिलायंस की तरफ से आया, मुकेश भैया ने निकाला, और मुकेश भैया का कहना यह था ये फोन उनके लिए है जो कि लोग पहली बार फोर जी फोन लेना चाहते हैं या फिर जो कि अफोर्डेबल फोन लेना चाहते हैं, जो स्मार्टफोन को यहाँ पे ले नहीं पा रहे, अफोर्ड नहीं कर पा रहे, पर हम उनके लिए एक सस्ता फोन ले आए हैं, फोर जी फोन ले आए हैं, और ये फोन आपको ई एम आई पे भी मिलेगा। बट जियो फोन नेक्स्ट किसको पता था एक बहुत बड़ा फेलियर निकलेगा। हम सुनते आ रहे थे ये फोन 5000 के नीचे होगा, 4000 का होगा, 3000 का होगा, 4500 का होगा। मैंने एक्सपेक्ट किया था कि इतनी अगर आवाज आ रही है तो एटलीस्ट 5000 का होगा, पर ये आया वोपिंग प्राइस 6500 के साथ, और 6500 में जो हमें सामान मिल रहा था वो एकदम से लस्सी मिल रहा था। मतलब वो फोन मैंने चलाया, अभी भी डब्बे में बंद पड़ा है। मैंने सोचा था वो आया था, मैंने सोचा अपने दादाजी को दूंगा, वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे, काफ़ी पुराना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। बट आज के टाइम पे मैं बोल सकता हूँ वो 3-4 साल पुराना फ़ोन है, वो ज़्यादा अच्छा चल रहा है आज के जियो फोन नेक्स्ट से। मतलब वो फ़ोन हैंग करता है, वो फ़ोन फ्रीज हो जाता है, वो फ़ोन ऐप्स को लोड नहीं करता है, वो फ़ोन क्या क्या नहीं करता मुझे नहीं पता।
उस फोन के अंदर आप जियो का अगर सिम डाल रहे हो तो नेट यूज कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते हो। बहुत सारी दिक्कत है भाई। अब एक गरीब इंसान, उसके घर पे वाईफाई तो होगा नहीं कि तुमको यार कोई बात नहीं एयरटेल का सिम डाल के हम वाईफाई चला लेंगे, अब उसको तो डेटा के ऊपर ही चलाना पड़ेगा। एंड ऑल्सो यार सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज कोई बहुत ज्यादा अफोर्डेबल चीज तो है नहीं एक गरीब बंदे के लिए, भाई साहब पैसे बहुत ज्यादा है उसके लिए। अब यहाँ पे ऑप्शन था ईएमआई पे लेने का, बट अगर हम इसकी ईएमआई करवाएं तो इसका प्राइस जो है वो कुछ आठ नौ हजार रुपए जा रहा था और ऊपर से डाउन पेमेंट भी देनी पड़ती है। तो गाइस इन सारी चीजों के बाद जियो फोन एकदम से खत्म सा हो गया, क्योंकि यार बहुत से ऐसे फोन अवेलेबल है मार्केट में जो कि आपको पैंसठ सौ रुपए में बहुत अच्छी अच्छी वैल्यू प्रोवाइड कर देते हैं और हाँ ईएमआई के ऊपर भी आते हैं। तो हाँ भाई ये गरीबों का फोन नहीं, ये एलियन फोन रह गया, कोई जानता नहीं है इसके बारे में ढंग से। नहीं मतलब जानते जरूर हैं बट इग्नोर कर दिया। मतलब जैसे वो हम इंस्टाग्राम पे एक लड़की को मैसेज करते हैं वो इग्नोर कर देती है ना, देखती भी नहीं है, कुछ वैसा हो गया था जियो के साथ। ओके नेक्स्ट, यहां पर मैं इस कैटेगरी के अंदर वो सारे फोन्स डाल रहा हूं जो कि बजट के अंदर 5G लेकर आए थे। अब भाई 5G लाना कोई बुरी बात नहीं है, पर 5G नेटवर्क भी आ जाना चाहिए। बट आपको पता है मैं आज तक आपको यही बोलता आया हूं कि जब भी कोई 5G फोन आता है ना उसके अंदर प्रोसेसर बहुत तगड़ा होता है। तो यार मतलब कि मैं गलत बोल रहा हूँ, मतलब 5G फोन अच्छे आए थे, हाँ काइंड ऑफ कह सकते हो यार, परफॉर्मेंस अच्छी थी, बट यार बाकी सब चीजें खराब थी। जितने भी बीस हजार के नीचे 5G फोन आए हैं, I am not talking about जो अभी अभी लॉन्च हुए दिसंबर या नवंबर में, जैसे कि मोटोरोला के अभी फोन आए वो कमाल के फोन आए। यार वीडियो में मोटोरोला की बातें कुछ ज्यादा नहीं हो रही, not sponsored. But the thing is उससे पहले जितने भी 5G phones आ रहे थे, चाहे वो हम रेडमी के बारे में बात करें, चाहे रियलमी के बारे में बात करें, चाहे वो हम और किसी ब्रांड के बारे में बात करें, पोको के बारे में बात कर लेते हैं, यार ये 5G phones लेकर आ रहे थे पंद्रह हजार में, सोलह हजार में, सत्रह हजार में, अठारह हजार में, एक ने चौदह हजार में भी दिया था। पर ये जितने भी फोन थे ना इसके अंदर सिर्फ प्रोसेसर ही अच्छा था, मतलब आप गेम वेम तो ढंग से खेल लोगे, बट ना ही तो कैमरास अच्छे आ रहे थे, एलसीडी डिस्प्ले, 18 वॉट के चार्जर। और अगर आप सेम यहाँ पे उन्हीं ब्रांड्स के 4G फोन लेने जाओ तो वहां पे आपको फास्ट चार्जर्स मिल रहे थे, वहां पे आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रही थी, हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहे थे, और भाई साहब कैमरास तो बहुत ज्यादा अच्छे हो चुके हैं आज के टाइम पे। सो, इस वजह से जो 5G फोन्स थे ना उनको तो भाई साहब रेकमेंड करने का मन ही नहीं किया आज तक। सो, हाँ मोस्टली ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर जितने भी 5G फोन्स आए हैं कुछ एक्सेप्शंस को छोड़ के सभी के सभी बेकार थे। वैसे एक और ब्रांड है जिसने काफी अच्छी वापसी मारी है इंडिया के अंदर, और ये एक इंडियन ब्रांड है, ये है माइक्रोमैक्स। अभी माइक्रोमैक्स का इन नोट वन जो कि पहला ही स्मार्टफोन था ना, उसके पहले लॉट में एक दिक्कत हो गई थी, और वो दिक्कत कुछ ऐसी थी कि आपका जो बैक पैनल है या तो वो खुल जा रहा था या वो कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, किसी की ग्लू बाहर निकली हुई थी। बट यार इन चीजों को साइड पर रख देते हैं क्योंकि सेकंड लॉट से सब कुछ ठीक हो गया था, और इवन की माइक्रोमैक्स यहाँ पे कंपनसेट भी कर रहा था, डिवाइसेस को एक्सचेंज भी कर रहा था, और इवन की मैं आपको बताऊं मुझे तो बैक कवर भी मिल गया था बाद में। बट यार इन चीजों को साइड पर रखते हैं, ठीक है, काफी देर बाद वापस आए थे, कुछ गलतियां हो जाती हैं। यहाँ पे थोड़ा सा क्वालिटी कंट्रोल इशू था जो कि थोड़ी देर में ठीक हो गया। एंड माइक्रोमैक्स को मैं थम्स अप देता हूँ, जो फोन यहाँ पे निकाले उन्होंने इस साल वो काफी दमदार फोन थे। इवन कि इन नोट वन भी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया था। अभी दिक्कत कहाँ पे हो रही है ना, मैं इसको फेलियर नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पे मैं एक चीज बोल रहा हूँ कि लोग बहुत डिमांड कर रहे हैं, मैं भी बोल रहा हूँ कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स ले तो सॉफ्टवेयर अपडेट्स लेट हो रहे हैं। तो यहाँ पे माइक्रोमैक्स ने कहा था कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स आएंगे, बट वो डिले होते जा रहे हैं, हमें वो चाहिए। तो यहाँ पे उसको मैं फेलियर वाली कैटेगरी में नहीं डाल रहा, एक जस्ट अ फीडबैक है माइक्रोमैक्स के लिए, भाई साहब प्लीज सॉफ्टवेयर अपडेट पे थोड़ा सा ध्यान दे दो। सो गाइस ये थे मेरे हिसाब से वर्स्ट smartphones जो कि 2021 में आए थे, और आई डोंट थिंक आपको 2022 में इनके बारे में सोचना भी है। और 5G के बारे में अगर आप सोच रहे हो कि आने वाले टाइम में हमें 5G फोन लेना है, तो 5G वो लो जिसमें आपको फीचर्स बहुत तगड़े मिल रहे हो और साथ में 5G प्रोसेसर भी है। मतलब इसीलिए नहीं कि सिर्फ उसमें 5G लगा है, 5G यार नेटवर्क आने में टाइम है। अभी देखो 2022 में ना कुछ सिटीज में आ जाएगा इंडिया में 5G, बट वो भी बहुत कम सिटीज में आने वाला है और मेजर हम लोगों को नहीं देखने को मिलने वाला। और शुरुआती दौर में शायद हो सकता है कि 5G का रेट काफी ज्यादा हो। सो आप एक ऐसा फोन लो जिसको आप आज एंजॉय कर पाओ, कल के बारे में कल सोच लेंगे, किसको पता है जिंदगी कितनी है। मैं आपको मिलता हूं अब अगले साल भाई साहब 2022 में, और मैं कहना चाहूंगा a very big happy new year to you. जो रेजोल्यूशन रह गए थे यार इस साल वो अगले साल पूरे कर लेना, मतलब कल से जनवरी 1 है, जनवरी 1 से अपनी हार्ड वर्किंग शुरू कर दो उन चीजों के ऊपर और मजा आ जाएगा। अब हम नए साल में मिलते हैं और नए साल में आप प्रॉमिस कर दो कि आप मेरे को पूरा पूरा सपोर्ट करोगे। हाँ, जल्दी जल्दी 2 लाख की फैमिली पूरी करनी है एंड फिर आगे बढ़ना है यार। सो मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में जो कि होगी अगले साल। एंड अगला साल बहुत बार बोल दिया मैंने, एक दिन की बात है बट साल चेंज हो जाता है यार। So keep smiling and keep rocking and all the best for 2022। God bless, love you, take care.